अब बात भारत में धर्म परिवर्तन की, जो हमेशा से एक बड़ा मुद्दा रहा है। इस मुद्दे पर अक्सर दो तरह की बातें सुनाई देती हैं। पहली ये कि धर्म परिवर्तन जबरन किया जा रहा है और दूसरा कि धर्म परिवर्तन अपनी मर्जी से किया गया है। ऐसी ही आवाज़ें सुनाई दे रही हैं पंजाब से। कवर स्टोरी में आज इसी की बात। लालच या मर्जी, दबाव या फैसला अपने मन का, पंजाब में कुछ इसी तरह के शब्द तब सुनने को मिलते हैं जब बात होती है धर्म परिवर्तन की, जिसे लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। हाल के दिनों में वहां सिख और हिंदू धर्म के कई लोगों ने ईसाई धर्म ग्रहण किया है। आरोप ये लगाए जा रहे हैं कि उन्हें लालच देकर उनका धर्म बदलवाया गया है, लेकिन ईसाई धर्म कबूलने वाले लोगों ने इस बात से इनकार किया। देखिए बीबीसी संवाददाता सरबजीत सिंह धालीवाल की यह रिपोर्ट।
ये है गुरदासपुर जिले के गांव घुमान की रहने वाली राजेंद्र कौर। राजेंद्र कौर ने सिख धर्म छोड़ ईसाई धर्म अपना लिया है। ऐसा उन्होंने क्यों किया, इसके पीछे उनकी अपनी दलील है।
मैंने किसी लालच में आकर कोई धर्म परिवर्तन नहीं किया। ये सब झूठ है कि मैंने पैसे लेकर धर्म बदला है।
घुमान गांव के ही सुखविंदर सिंह ने 2006 में ईसाई धर्म अपनाया था और उनका दावा है कि वो इससे बहुत खुश हैं।
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਵਿੰਗੇ ਸੀਗੇ।
मेरे हाथों और पैरों में तकलीफ थी। मैंने यीशु मसीह पर विश्वास किया। उसके बाद मेरी बीमारी ठीक हो गई। अब मेरा पूरा जीवन भगवान यीशु मसीह को समर्पित है।
ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਕੰਪਲੀਟ ਤੌਰ ਤੇ ਉੱਤੇ ਚਲੇ ਗਿਆ।
जबकि दूसरी तरफ श्री अकाल तख्त साहिब के जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह का कहना है कि पंजाब में बड़ी संख्या में सिखों और हिंदुओं का कुछ पादरियों की ओर से जबरन धर्म परिवर्तन किया जा रहा है।
ਸਾਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈਸਾਈਅਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰ ਸ਼ੋਰ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿੰਡ-ਪਿੰਡ ਚਰਚਾਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਮਸੀਤਾਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਚਿੰਤਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ।
ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਨਕਲੀ ਪਾਸਟਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਬਰੀ ਈਸਾਈ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪਖੰਡਵਾਦ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਦੀ ਈਸਾਈਅਤ ਵੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ, ਇਕੱਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਈਸਾਈ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਤਨ ਹੈ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨੱਕ ਥੱਲੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ।
दूसरी ओर ईसाई धर्म से जुड़े लोग पंजाब में जबरन धर्म परिवर्तन की बात को सिरे से खारिज कर रहे हैं, पर उनका मानना है कि बड़ी संख्या में लोग उनसे जुड़ रहे हैं।
लोग परमेश्वर को अपना जीवन दे रहे हैं, ना कि कोई कन्वर्जेशन हो रही है। ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਬਾਰਡਰ ਏਰੀਆ, ਇਹ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ Christian ਆ। ਕੁਝ ਫੈਮਿਲੀ ਸਹੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਸਹੀ ਆ, ਕੁਝ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਵਾ ਤੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਚੰਗਿਆਈ ਲਈ, ਆਪਣੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲਈ ਔਰ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦੇਣ ਲਈ ਆਉਂਦਾ ਵਾ, ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਲਾਲਚ ਲਈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸਾ ਮਿਲੇਗਾ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਘਰ ਬਣ ਜਾਵੇਗਾ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ।
गरीब लोग हमारे पास आस्था के कारण आ रहे हैं। लोग अपनी मुश्किलों और अपना जीवन परमेश्वर को देने के लिए आते हैं, न कि किसी लालच के लिए।
पंजाब में ईसाई समुदाय की आबादी की बात करें तो ये कुल आबादी का महज डेढ़ फीसदी है। 2011 की जनगणना के मुताबिक पंजाब में इस समुदाय की कुल आबादी तीन लाख अड़तालीस हजार है। मौजूदा समय में ईसाई समुदाय की आबादी कितनी है और कितने लोगों ने धर्म परिवर्तन किया, इसका कोई सटीक आंकड़ा फिलहाल मौजूद नहीं है। क्या पंजाब में बड़े पैमाने पर धर्म परिवर्तन हो रहा है? इस बारे में हमने बात की गुरदासपुर शहर के फतेहगढ़ चूड़ियां के कैथोलिक Church के फादर जॉन से।
देखिए, कैथोलिक Church ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। तो फिर अगर दूसरे किसी के लिए आ, मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ।
हमने इस बारे में एसजीपीसी सदस्य किरणजोत कौर से भी बात की और समझा कि शिरोमणि Gurudwara प्रबंधक कमेटी इस विवाद के बारे में क्या सोचती है और धर्म परिवर्तन अब उनके लिए एक बड़ा मुद्दा क्यों बनता जा रहा है।
आपने देखा होगा कि जो लोग अपने आप को Christian बाबा बोलते हैं, उन्होंने अपने यहाँ लंगर के स्टॉल लगाए होते हैं। अगर आपको लोगों को खाना खिलाना है तो खिलाइए। उसे लंगर का नाम क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि लंगर प्रथा सिखों में है।
कुछ दिन पहले पंजाब के तरनतारन जिले के एक Church पर हुए हमले की घटना ने इस विवाद को और गहरा कर दिया है। घटना का संज्ञान लेते हुए पंजाब के अल्पसंख्यक आयोग ने भी इस पर गहरी चिंता व्यक्त की है।
ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਕੱਢ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭੂਤਾਂ ਪ੍ਰੇਤਾਂ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ।
कुछ लोग भूत प्रेत के ऊपर ज़्यादा जोर देते हैं जिसकी चर्चा नहीं होती है।
ਕੀ ਮੇਨਲੈਂਡ Church ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਦੇ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈਗੀ ਆ?
ये सब चीज़ें बंद होनी चाहिए।
ਕਦੇ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ।
समाज में ये सब अच्छा नहीं लगता।
ਇਹ ਬੰਦ ਕਰਨ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵਿੱਚ।
पंजाब में धर्म परिवर्तन के मुद्दे की अहमियत इसी बात से समझी जा सकती है कि इस साल फरवरी महीने में राज्य के विधानसभा चुनाव में भी गृह मंत्री अमित शाह ने एक चुनावी रैली में इसी मुद्दे को उठाया था और पार्टी के लिए वोट मांगे थे।
धर्म परिवर्तन केवल और केवल कोई रोक सकता है तो भारतीय जनता पार्टी रोक सकती है मित्रों।
बीबीसी ने इस पूरे मामले के संबंध में पंजाब में आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता मालविंदर सिंह कंग से बात की। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी एक धर्मनिरपेक्ष पार्टी है और ये मुद्दा धार्मिक संस्थाओं से जुड़ा हुआ है। अगर इस मामले में कोई शिकायत आती है तो सरकार कानून के मुताबिक कार्रवाई करेगी। सरबजीत सिंह धालीवाल, बीबीसी, अमृतसर।